हेलो दोस्तों, आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। The perfect study में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत बड़ी Update आ रही है वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी से लेके कि जो B.Ed का एग्जाम आपका प्रस्तावित था एक मार्च से, वो भैया आपका स्थगित हो चुका है। पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन पे बात करेंगे कि आपके B.Ed फर्स्ट सेमेस्टर का स्थगित हुआ है कि थर्ड सेमेस्टर का स्थगित हुआ है, और स्थगित हुआ भी तो नई एग्जाम डेट आपकी क्या आने वाली। ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। सबसे पहले यदि हम लोग बात करें कि किस सेमेस्टर का एग्जाम यहाँ पे पोस्टपोन्ड हुआ, स्थगित हुआ है, तो जो आपका B.Ed फर्स्ट सेमेस्टर है ये अपने निर्धारित जो इसका टाइम टेबल था उसी टाइम टेबल पे आपका एग्जाम होगा। कहने का मतलब है जो आपका एग्जाम ग्यारह ग्यारह मार्च से प्रस्तावित है वो तो आपका ग्यारह मार्च से ही होगा, तो आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। जो B.Ed थर्ड सेमेस्टर वाले बच्चे हैं, दो हज़ार इक्कीस तेईस बैच के स्टूडेंट हैं, उनका एक तरीके से एग्जाम यहाँ पे पोस्टपोन्ड हुआ है, स्थगित हुआ है। किस कारण से हुआ अभी ये भी बताएंगे। पहले यहाँ पे थोड़ा सा टाइम टेबल देख लीजिए आप लोग, ध्यान से मेरी बात को यहाँ पे समझिएगा। जो आपका ग्यारह मार्च से आपका एग्जाम स्टार्ट है कि B.Ed फर्स्ट सेमेस्टर वाले बच्चों का, उनका तो अपने ही टाइम टेबल पे अपने ही टाइम अनुसार उनका एग्जाम होगा, लेकिन थर्ड सेमेस्टर वाले बच्चों का एग्जाम यहाँ पे एक तरीके से स्थगित हुआ है एक मार्च को, और उसके बाद तीन मार्च को एग्जाम ना होके, ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, आपका एग्जाम कब होने की संभावना यहाँ पे बताई जा रही है। तो जो आपका यहाँ पे दस मार्च को और आपका सेकेंड पेपर जो जेंडर स्कूल एंड सोसाइटी है वो अट्ठारह मार्च को होगा, यानी जो आपका क्रिएटिव इंक्लूसिव एजुकेशन है वो दस मार्च को कंडक्ट होगा, और जो आपका सेकंड पेपर है यानी जेंडर स्कूल एंड सोसाइटी वो अट्ठारह मार्च को होगा। तो ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन है, किस कारण हुआ है। तो जो एसएससी सीजीएल का जो मुख्य परीक्षा थी यानी जो एक तरीके से मेंस एग्जाम था, उसके लिए उसी को ध्यान में रखते हुए ये आपकी एग्जाम डेट टाल दी गई है, और कई बच्चे लगातार इस, इस चीज़ के लिए कह भी रहे थे। ठीक है, चलिए उम्मीद करते पूरी इन्फॉर्मेशन को समझोगे। ये नोटिस हम Telegram पे शेयर कर देंगे, अपने दोस्त यार को बता दीजिएगा कि आपका एग्जाम जो स्थगित हो चुका है और अगला जो आपका दस मार्च को और अट्ठारह मार्च को एग्जाम है थर्ड सेमेस्टर वाले बच्चों का, फर्स्ट सेमेस्टर जो है उसका एग्जाम स्थगित नहीं हुआ। ठीक है, ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है, उम्मीद करते हैं आप लोग समझे होंगे, और एक बार सभी अपने दोस्त यार को आप लोग जरूर इन्फॉर्म कर दीजिएगा कि एग्जाम यहाँ पे पोस्टपोन हो चुका है। ठीक है, चलिए मिलते हैं हम लोग किसी क्लास के साथ, तब तक आप सभी लोग अपना ख्याल रखिए। सभी भाई बहन को जय हिंद, जय भारत।